Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कान्हा जी के लिए ड्रेस जो कि हमने कॉटन के कपड़े से बनाई है। बहुत ही easy है इसको बनाना, जितनी ये खूबसूरत लग रही है उतना easy इसे बनाना भी है। और ये ड्रेस बनाई है फ्रेंड्स हमने पाँच छः सात, आप ये ड्रेस पाँच नंबर, छः नंबर और सात नंबर तीनों कान्हा जी को बहुत ही आराम से पहना सकते हैं। पाँच नंबर कान्हा के लिए थोड़ा सा इसका घेर हल्का सा बड़ा रहेगा, लेकिन काफ़ी लोगों को बड़ा घेरा भी पसंद होता है। तो ये ड्रेस आप तीन नंबर साइज़, तीन साइज़ में आराम से पहना सकते हैं। देखिए इसका मैं आपको बैक लुक भी दिखा देती हूँ। बहुत ही इसका हमारा खूबसूरत बैक लुक लुक आ रहा है। देखिए कितना प्यारा हमारा कलर कॉम्बिनेशन है और लेस भी हमारी बहुत ही अच्छी है। इसमें हमने डबल फ्रिल लगाई है, कैप भी हमने फ्रिल वाली बनाई है और चोली भी हमने फ्रिल वाली बनाई है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम आज ये ड्रेस बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर भी प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं ऐसे ही वीडियोज़ आपके लिए बनाती रहती हूँ, आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो चलिए फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आज हम कॉटन की ड्रेस बनाएंगे कान्हा जी के लिए। ये कॉटन का कपड़ा है। इसकी देखिए लंबाई मैंने देखी कितनी ली है, सोलह दूनी बत्तीस। ये हमारा कपड़ा डबल फोल्ड है और इधर से देखिए हमने चार इंच की चौड़ाई ली है। सेम इसी मेज़रमेंट का हमने सोलह दूनी बत्तीस, देखिए इसकी भी लंबाई इतनी है, बत्तीस है। और इसकी चौड़ाई हमारी यहाँ पे हमने दो इंच ली है, दो कपड़े लिए हैं हमने। अब देखिए फ्रेंड्स, हमें सबसे पहले यहाँ पे क्या करना है, ये कपड़ा हम इस तरीके से फैलाएंगे और फैलाने के बाद हमें यहाँ पे ये देखिए इस तरीके के हमने लेस ली है फ्रेंड्स। ये लेस हमने ब्लू कलर में, नेवी ब्लू कलर की है। इसे हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरीके से किनारी पे लगाएंगे, पूरे कपड़े पे इस तरीके से लगा देंगे और यही लेस हम इस वाले कपड़े पे भी लगा देंगे। इतना कर लेते हैं फ्रेंड्स हम पहले इस वाली पट्टी पे हम ये लेस लगाते हैं और इस पे भी लगा लेते हैं, दोनों पट्टी पे लगा लेते हैं। चलिए इतना कर लेते हैं पहले। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे ये लेस लगा ली है। लेस आप अपनी मर्जी से कोई सी भी लगा सकते हैं। ये कपड़ा हमने डबल फोल्ड लिया था फ्रेंड्स, तो हमने देखिए एक सिलाई यहाँ भी लगा लिया है ताकि हमारा कपड़ा अच्छे से यहाँ पे सेट हो जाएगा, हमें प्लीट्स डालने में दिक्कत नहीं होगी। और ये कपड़ा भी हमने डबल फोल्ड ही लिया था। देखिए अब देखिए इसके बाद हमें इसमें क्या करना है, हमें ये वाला कपड़ा इसके ऊपर रखना है इस तरीके से और हमें ऐसे करके यहाँ पे एक सिलाई लगा देनी है पूरी में। पूरी इस कपड़े पे हमें इसी तरीके से बराबर बराबर रखते हुए इस पर एक सिलाई लगानी है। देखिए बराबर हमारा कपड़ा है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम ये वाली सिलाई भी लगा लेते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे सिलाई लगा ली है, पूरे पे हमने सिलाई सिंपली लगा लगा के कंप्लीट कर ली है। अब देखिए हमें इसको क्या करना है, सबसे पहले हम ये साइड और अपनी यहाँ पे इस तरीके से लेस लगा देंगे, जिससे कि हमारी किनारे पे फिनिशिंग आ जाएगी। इस साइड भी हम इसी तरीके से लगाएंगे और दूसरी साइड भी। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इसे भी लगा लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने इतना बना के अपना कंप्लीट कर लिया है, हमने दोनों साइड लॉक कर लिया है। अब हम इसमें देखिए प्लीट्स डालेंगे। इस तरीके से हमें यहाँ पे ये वाली लेस के ऊपर हमें कपड़ा नहीं चढ़ाना है। इस तरीके से हमें यहाँ से प्लीट्स डालनी है। ये देखिए, इस तरीके से करते हुए हम प्लीट्स डालेंगे। ये देखिए, तो चलिए फ्रेंड्स, हम इस तरीके से यहाँ पे प्लीट्स डाल लेते हैं। उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप बताएंगे। पूरे पे हमें प्लीट्स डालनी है, तो चलिए डाल लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने इस पर प्लीट डाल ली है अपनी। अब इसकी हम कमर देख लेते हैं। आप इस तरीके से इसे पकड़िए और इसको सीधा पकड़ के ऐसे नाप लीजिए। देखिए साढ़े पाँच इंच हमारी इसकी कमर आ रही है फ्रेंड्स। अब हमें इसका नेफा बना लेना है। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे नेफा बनाने के लिए पिंक कलर का कपड़ा लिया है। इसकी चौड़ाई हमने रखी है डेढ़ इंच की, हमने फोल्ड लिया है। टोटली हमारा तीन इंच का है देखिए, लेकिन हम डबल करके यूज़ कर रहे हैं। और इसकी लंबाई देख लेते हैं हमने कितनी ली है। इसकी हमारी लंबाई कम से कम बीस इंच की है। आप इसे पंद्रह इंच ले सकते हैं, जितना आपको, मतलब मैं डोरी भी इसी की बनाने वाली हूँ। ये देखिए, हम इस तरीके से इसे अगर फोल्ड कर लेते हैं इतना, तो देखिए हमारा ये इतना तो नेफा हो जाएगा और इतना हमारा बांधने के काम आएगा। आप इसे थोड़ा छोटा कर सकते हैं। टोटल हमारी बीस इंच की है, तो लगभग आप इसे चार पाँच इंच कम कर दीजिए। और अगर आप लंबी डोरी रखना चाहते हैं तो आप लंबी डोरी भी रख सकते हैं। ये देखिए, ये हमारा यहाँ से हम लगाएंगे तो इतना हमारा बांधने के लिए काम आ जाएगा और हमारा नेफा भी बन जाएगा। अब देखिए हमें नेफा किस तरीके से बनाना है। उल्टी साइड से हम यहाँ पे स्टार्ट करेंगे लगाना। यहाँ से इस तरीके से करते हुए हमें यहाँ पे सिलाई लगा देनी है। तो चलिए हम यहाँ से यहाँ तक पहले इसको सिल लेते हैं, उसके बाद आपको बताते हैं कि इसके आगे हम क्या करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा लिया इस तरीके से। अब हमें यहाँ पे इसको आप चाहे तो ऐसे डबल करके यहाँ से भी सिलाई लगा सकते हैं, और अगर इस तरीके से लगाना है तो इस तरीके से भी लगा सकते हैं। अगर ज़्यादा मोटी पट्टी आपको लग रही है तो आप इस तरीके से यहाँ से फोल्ड करके ऐसे यहाँ से सिलाई लगा दीजिए। और साथ के साथ हम इधर से पट्टी को भी पलटेंगे।
और इसको हम इस तरीके से सिलाई लगाते हुए जाएंगे, दोनों साइड से मोड़ेंगे और इस तरीके से हम यहीं इसी से डोरी बना देंगे अपनी। इस तरीके से बांधते हुए यहाँ से देखिए ऐसे हमें पूरी सिलाई लगानी है। तो चलिए इसको लगा लेते हैं सिलाई को। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे नेफा बना दिया, हमारा घेरा बनके कंप्लीट हो गया है। अब हम इसकी चोली बना लेते हैं। चोली बनाने के लिए देखिए फ्रेंड्स, हम ये पिंक कलर का कपड़ा ले रहे हैं, इसको डबल कर लेते हैं। ये देखिए हमने इस तरीके से डबल कर लिया और डबल करने के बाद इसकी देखिए हमने चौड़ाई यहाँ पे तीन इंच है, लंबाई भी हमारी यहाँ पे तीन इंच की है। ये देखिए तीन इंच हमारी लंबाई हो गई है और तीन इंच हमारी यहाँ पे चौड़ाई हो गई है। इसको हम यहाँ से कट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये तीन इंच लंबा और तीन इंच चौड़ा हमारा कपड़ा हो गया। इसको हमें क्या करना है, इसको हम उल्टा करेंगे और उल्टा करने के बाद देखिए हम इस पर सिलाई लगाएंगे। ये सेंटर हमारा ये हो गया, देखिए जैसे सेंटर से हमें टोटल हमारी इसकी चौड़ाई कितनी लेनी है, टोटल हमारा देखिए तीन इंच है, डेढ़ इंच हमारा ये हो गया। तो हमें क्या करना है, एक इंच इधर से और एक इंच इधर से, ये हमारा टोटल दो इंच हमें रखना है। और इसको इस तरीके से हमें यहाँ पे सिलाई लगा देनी है। इसको हम इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए पहले से सिलाई लगा लेते हैं इस तरीके से। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे सिलाई लगा ली है। यहाँ पे आधे आधे इंच का हमने मार्जिन छोड़ दिया है। टोटल हमारा यहाँ पे सवा दो इंच आ गया और ये वाला हमारा देखिए सिलाई लगने के बाद पौने दो इंच रह गया। तो हमारा ये पौने दो इंच और ये सवा दो इंच, इसको एक्स्ट्रा बचे हुए कपड़े को हम कट कर लेंगे। ये देखिए हमने कपड़े को कट किया। अब हमें क्या करना है, इसको हमें पलट लेना है। बहुत ही हल्के हाथों से हम इसे पलटेंगे। आप चाहे तो किसी चीज़ की हेल्प भी ले सकते हैं। ये देखिए हमारा ये इस तरीके से किनारी निकल आएगी इसकी। आप चाहे तो पेचकस की हेल्प ले सकते हैं। हल्के हल्के हाथ से हम इसे किनारी निकाल देंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये कुछ इस तरीके से शेप आ जाएगी। अब हम इसमें देखिए क्या करना है, इतना हमने कर लिया। अब हमें इसे पीछे से ले जाके इस तरीके से इसको इतना हम फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पे हम सिलाई लगा देंगे। इतना करने के बाद देखिए हम ये कपड़ा ले लेंगे। इसकी चौड़ाई देखते हैं हम कितनी है। इसकी चौड़ाई है हमारी सवा तीन इंच लगभग। देखिए सवा तीन इंच है और इसकी हमें लंबाई ले लेनी है। कम से कम हम यहाँ पे बारह इंच की कपड़ा लेंगे। देखिए बारह इंच की हमने यहाँ पे निशान लगा लिया है। इसको कट कर लेते हैं। ये हमने निशान लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने ये सवा तीन इंच, तीन इंच मान के चलेंगे हम इसे। तीन इंच भी लेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। इसको हमें देखिए इस तरीके से फोल्ड करना है। ये हमने फोल्ड किया और देखिए इसकी लंबाई हमारी बारह इंच है, चौड़ाई हमारी कम से कम डेढ़ इंच से एक पॉइंट ज़्यादा है। इसको अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, अब हम इस पर उसी पे लेस लगाएंगे। ये देखिए किनारी किनारी पे हमने जैसे यहाँ पे लेस लगाई थी उसी तरीके से हम यहाँ पे लेस लगा लेंगे। तो चलिए पहले मैं इस पर लेस लगा लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमने इस पर सिलाई लगा ली है, लेस भी लगा ली अपनी, और इसकी साइड में भी हमने थोड़ा थोड़ा सा फोल्ड करके देखिए यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अब हम इसमें देखिए क्या करना है, अब हम इसमें देखिए इस तरीके से छोटी छोटी सी प्लीट्स डालेंगे। ज़्यादा आप बड़ी बड़ी चाहते हैं तो आप बड़ी बड़ी भी डाल सकते हैं। देखिए ऐसे करके हमें यहाँ पे प्लीट्स डालनी है, ऐसे करके। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इस पर प्लीट्स डाल लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे प्लीट्स डाल ली है। हम प्लीट्स देख लेते हैं हमने यहाँ पे कितनी इसका चौड़ाई है। ये देखिए हमारी लगभग ढाई इंच आ रही है। अब हमें देखिए फ्रेंड्स इसमें क्या करना है, ये जो हमने बनाया था इसको हमें इस तरीके से फोल्ड करना है हल्का सा। इतना फोल्ड करने के बाद हम इसको यहाँ पे इसका सेंटर पॉइंट निकालेंगे। पहले सेंटर पॉइंट निकालने के बाद देखिए जैसे ये हमारा सेंटर पॉइंट आ गया, इसको हम इसके सेंटर पे रखेंगे और ऐसे हम यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं इसको ऐसे सिलाई लगा लेती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा इतना बन गया है। इतना बनने के बाद हम इसको यहाँ से फिनिशिंग करेंगे। फिनिशिंग करने के लिए आप कोई से भी कलर का इसमें से कपड़ा ले सकते हैं। ये देखिए, मैं ये कलर ले ले रही हूँ, स्काई ब्लू। ये कटा हुआ है मेरे पास। इसको भी हमने फोल्ड करना है, ऐसे फोल्ड किया और इसकी हमें देखिए यहाँ पे चौड़ाई रखनी है, कम से कम डेढ़ इंच से ज़्यादा नहीं रखनी है। तो हम इसको यहाँ से कट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे इसको कट कर लिया है। अब इसको कट करने के बाद जैसे हमने अपने घेरे का नेफा बनाया था उसी तरीके से हमें देखिए इसको ऐसे हाफ कर लेना है। हाफ करने के बाद इसको यहाँ से ऐसे रखना है, उल्टी साइड से रखेंगे हम, जैसे घेरे का नेफा लगाते हैं। और देखिए इसको हम सीधी ऐसे सिलाई लगाएंगे पहले। तो चलिए हम सिलाई लगा लेते हैं इसमें। देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये हमने सिलाई लगा ली है। हमने जैसे घेरे का यहाँ पे वो करा था, नेफा बनाया था, इसको ऐसे फोल्ड करेंगे इधर से, फिर इसको इधर से फोल्ड करेंगे और इसको फिर से ऐसे फोल्ड करके ये देखिए इसको हम सीधा सीधा यहाँ पे सिलाई लगा देंगे और यहाँ पे हमारी फिनिशिंग आ जाएगी। देखिए, तो चलिए फ्रेंड्स हम सिलाई लगा लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी चोली भी बन के कंप्लीट हो गई है। अब हमें इसे क्या करना है, तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी चोली बन के कंप्लीट हो गई है। अब हमें इसमें क्या करना है, इसको हम यहाँ पे ऐसे रखेंगे और यहाँ से ऐसे रखते हुए सिलाई लगा देंगे। यहाँ से सिलाई लगाएंगे जहाँ से हमने नेफा बनाया था। सिर्फ इतनी दूर में ही हमें सिलाई लगानी है जहाँ तक हमारी ये चोली का पार्ट है। तो चलिए हम इतने में सिलाई लगा लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे सिलाई लगा ली है। हमारी देखिए चोली भी बनके कंप्लीट हो गई है और हमारा घेरा भी बनके कंप्लीट हो गया है। ये ड्रेस आप पाँच नंबर, छः नंबर और सात नंबर दोनों ही कान्हा जी को पहना सकते हैं। पाँच नंबर कान्हा जी को भी अच्छे से आ जाएगा, छः नंबर कान्हा जी को भी, और ये ड्रेस सात नंबर कान्हा जी को भी बहुत ही अच्छे से आ जाएगी फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये ड्रेस बनके कंप्लीट हो गया है। ये हमारा चोली का हिस्सा है और ये हमारी ड्रेस। तो चलिए हम इसे कान्हा जी को पहना के भी दिखा देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे सात नंबर कान्हा जी हैं। सबसे पहले हम यहाँ से घेरा पहनाएंगे कान्हा जी को। सिंपली हमें ऐसे यहाँ पे नॉट लगा देनी है बस। ये देखिए ऐसे नॉट लगाई और हमारी कान्हा जी की ड्रेस बिल्कुल फिट आ गई है। अब हमें क्या करना है, ये हमें चोली का हिस्सा लाना है और ऐसे यहाँ से बांध देना है।
इस तरीके से आप कान्हा जी को ड्रेस पहना सकते हैं। और ये देखिए हमारा ड्रेस का घेरा भी काफ़ी अच्छे से आ गया है। आप ये छः नंबर, पाँच नंबर और सात नंबर किसी भी कान्हा जी को आराम से पहना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको कान्हा जी का फ्रंट लुक दिखा देती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमारे कान्हा जी का फ्रंट लुक इस तरीके से आ रहा है। और देखिए कितनी हमारी कान्हा जी की प्यारी ड्रेस लग रही है। ये मैंने कैप बनाना इस वीडियो में नहीं बताया, ये मैं कैप बनाना न्यू स्टाइल कैप है, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको ये कैप बनाना बताऊंगी। तब तक के लिए फ्रेंड्स राधे राधे। आप ये वीडियो देखिएगा ज़रूर और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये ड्रेस कैसी लगी।